केंद्र की एनडीए सरकार को शुक्रवार को तीन साल हो गए। इस अवसर पर पीएम Narendra Modi Assam पहुँचे और वहाँ उन्होंने देश के सबसे लंबे ढोला सादिया पुल का लोकार्पण किया। पीएम ने शाम को खानापारा में एक रैली को संबोधित करते हुए कहा कि मेरे लिए देश का हर कोना दिल्ली है।
आज इसी समय ठीक उस बात को तीन वर्ष हो रहे हैं। और ये तीन वर्ष Assam का आग्रह था कि आज मैं यहाँ आ सकूँ तो अच्छा होगा। पहले तो परंपरा ऐसी रही थी कि ऐसे अवसरों पर जरा दिल्ली का महात्म्य ज्यादा रहता है, लेकिन हमारे सरकार की कार्य संस्कृति ऐसी है कि हमारे लिए हिंदुस्तान का हर कोना दिल्ली है। और आज इस तीन वर्ष के निमित्त और Assam सरकार के एक वर्ष निमित्त इतनी बड़ी तादाद में लोग आकर के आपने जो आशीर्वाद दिए, मैं आपका हृदय से बहुत बहुत आभारी हूँ। और स्वयं मेघराजा ने भी आकर के आशीर्वाद दिए और कार्यक्रम शुरू होते ही मेघराजा ने भी हमारे लिए अनुकूलता कर दी, इसलिए मेघराजा का भी मैं आभार व्यक्त करता हूँ।
Modi ने इस अवसर पर नोटबंदी जैसे फैसले पर भी बात की और देश के सवा सौ करोड़ भारतीयों को धन्यवाद दिया।
भाइयों बहनों, नोटबंदी बड़ा कठोर निर्णय था। अभी भी कुछ लोग यही कहते हैं कि हम इतने बड़े कठोर निर्णय की कभी कल्पना तक नहीं कर सकते। और उन दिनों में टीवी पर राजनेताओं के भाषणों में पूरे देश में आक्रोश पैदा करने के लिए क्या कुछ नहीं हुआ था। अगर सरकार का इरादा नेक न होता सदिच्छा से लिया हुआ फैसला न होता तो इतने बड़े कड़े फैसले को जिस प्रकार से आग लगाने की कोशिश चली थी, कितनी बड़ी ताकतवर सरकार हो, भस्म हो जाती। लेकिन ये सवा सौ करोड़ देशवासी थे, उनके आशीर्वाद थे। कितने बड़े कृत्रिम बवंडर के बावजूद भी, भ्रमित करने के कोटि-कोटि प्रयासों के बावजूद भी देश की जनता तसु भर भी डगमगाई नहीं, हिली नहीं और कंधे से कंधा मिला करके मुझ जैसे प्रधान सेवक के साथ खड़ी रही। आप मुझे बताइए, ऐसी जनता के लिए जिंदगी खपा देने से कितना आनंद मिलता होगा? ये आनंद की अनुभूति मैं करता।
काले धन को लेकर भी Modi ने अपनी बात कही और काले धन से लेकर जनधन और जनधन से डिजीधन तक की यात्रा का जिक्र किया।
एक समय था जब अच्छे से अच्छे ईमानदार व्यक्ति को भी ईमानदारी से जीना चाहिए कि नहीं जीना चाहिए, इस पर सवाल या निशान खड़ा हो चुका था। उसका मन विचलित होने लगा था। पीढ़ी दर पीढ़ी ईमानदारी से जिंदगी जीने के बाद वो सोचने लगा था कि ईमानदार रह करके क्या पाया। देखो वो बेईमान कहां पहुंच गया, देखो वो बेईमान क्या होता है उसको, देखिए उसकी बेईमानी, ये सरकारी नौकरी करता है, वैकेशन में विदेश घूमने का पैसा कहां से लाता है, ये कल तक तो साइकिल चलाता था, आज इतना बड़ा बंगलो कहां से ले आया। ईमानदार व्यक्ति जब ये देखने लगा, उसकी ईमानदारी भी लड़खड़ाने लगी, मन विचलित होने लगा। वो दिन थे। आज भाइयों बहनों, सवा सौ करोड़ देशवासी इस बात को अनुभव करते हैं कि हिंदुस्तान में पहली बार ईमानदारी को अवसर आया है। ईमानदारी के लिए जीने का अवसर आया है। जो ईमानदारी से जीता था उसका विश्वास बढ़ा है, उसको लगता है अब बेईमानों के लिए चैन से जीना मुश्किल हुआ है, अब मेरी ईमानदारी रंग लाएगी। भले मेरी जिंदगी में सुख वैभव नहीं आया, लेकिन शांति से जीने का अवसर आया है। आज ये वातावरण बना है। कुछ दिन पहले मुझे बड़े अच्छे घराने के कुछ बच्चे मिले थे। ऐसे ही मैंने पूछा नौजवानों को कि भाई यूथ में क्या चल रहा है। उन्होंने कहा, साहब हमारे घर में एक चर्चा है, हम हमारे माता-पिता से चर्चा करते हैं कि आपके जमाने में जो था वो था, आपने बेईमानी की होगी की होगी, सरकारी नियमों को तोड़ा होगा तोड़ा होगा, आपने लोगों को खरीदा होगा खरीदा होगा, लेकिन अब, अब वक्त बदला है, हमारी पीढ़ी ईमानदारी से कुछ करना चाहती है और हमें विश्वास है कि हम ईमानदारी से अच्छी जिंदगी जी सकते हैं। भाइयों बहनों, ईमानदारी को अवसर मिले, मैं जानता हूं इसके लिए मुझे कितना कष्ट झेलना पड़ता है, कितनी बातों पर मुझे कठोरता बरतनी पड़ती है, लेकिन मैं देश की जनता को वादा करके आया हूं और उस वादे को मैं पूरी तरह निभाऊंगा। भाइयों बहनों, एक वक्त था जब देश में काले धन का ही कोहरम मचा हुआ था। काला धन, काला धन, काला धन, यही कान पे आता था। एक ऐसी सरकार है जहां काला धन नहीं, जन धन, जन धन, जन धन, यही शब्द सुनाई देते हैं। ये फर्क है दोस्तों, ये फर्क है। और आज, आज जनधन की चर्चा होती है, आने वालों में दिवसों में डीजी धन की चर्चा भी सहज रूप से होने चाली है। कहां काला धन, वहां से निकल करके जन धन और अब आगे डीजी धन, एक के बाद एक हमारी यात्रा का रास्ता खुलता चला जा रहा है। भाइयों बहनों, हमने सरकार बनाई, 26 को शपथ लिया, दो दिन के बाद पहली का हमारी कैबिनेट मीटिंग हुई। पहली मीटिंग में पहला निर्णय था काले धन के खिलाफ कदम उठाने का। और भाइयों बहनों, चोरी के पैसों से जो बड़े-बड़े बंगले बना करके बैठे हैं, बेनामी संपत्ति जिन्होंने बनाई है, 18-20 साल के उनके बेटे दुनिया की महंगे से महंगी मोटर बाइक लेकर के दुनिया में वट मार रहे हैं। अगर वो पैसा बेईमानी का है तो हम निकाल करके रहेंगे, गरीबों को लौटा के रहेंगे। भाइयों बहनों, मैं जानता हूं इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी, हर कीमत चुकाने के लिए तैयार हूं, लेकिन जनता को जो वादा किया है उस वादे से मैं कभी मुकरने वाला नहीं हूं। मैं ये लड़ाई, ये लड़ाई लड़ने वाला हूं, क्योंकि मैं देख रहा हूं सवा सौ करोड़ देशवासी ईमानदारी का उत्सव मनाने के लिए फैसला कर चुके हैं और मैं देश की जनता के साथ चलने के लिए तैयार हूं। भाइयों बहनों।
NMF news की रिपोर्ट।